स्वागत आप सबका, आप देख रहे हैं Northamptonshire versus India warm up T twenty match review, जो खेला जाएगा County Ground Northampton पे। मैच टाइमिंग शाम के सात बजे। और अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लो। Link of the Telegram channel in the comment section नीचे सबसे टॉप पे पिन करा हुआ मिल जाएगा। तो अब यहाँ पे pitch report के बारे में बात कर लेते हैं। ये सेम वेन्यू है जहाँ पे 24 जून को Northamptonshire वर्सेस यॉर्कशायर के बीच में टी ट्वेंटी ब्लास्ट का मैच खेला गया था। तो आपको ध्यान देना है, जो पिच रहेगी वो दोस्तों न्यू रहेगी, फ्रेश रहेगी, क्योंकि यहाँ पे 10 दिन बाद दोस्तों कोई मैच हो रहा है तो पिच जो रहेगी वो दोस्तों बैटर फ्रेंडली पिच रहती है। यहाँ पे थोड़ी सी बहुत बढ़िया पिच रहती है। और जो वेन्यू है कौन सा, county ground Northampton is the home ground of Northamptonshire. ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। और इस वेन्यू के ऊपर Northamptonshire ने 94 मैच खेले हैं, 45 मैचेस जीते हैं और आप कह सकते हो लगभग 49 मैचेस यहाँ पे हारे हैं। ठीक है, इंडिया यहाँ पे एक भी मैच नहीं खेली। इंडिया दोस्तों पहली बार इस वेन्यू के ऊपर खेलेगी। क्यों? क्योंकि दोस्तों एक बड़ा वेन्यू नहीं है। ज़्यादातर जो इंडिया के मैचेस होते हैं वो होते हैं वेल्स के अंदर, फिर होंगे दोस्तों लॉर्ड्स के अंदर, नॉटिंघम के अंदर, इस तरह के दोस्तों वेन्यूज के ऊपर मैचेस होते हैं आमतौर पर। एजबेस्टन हो गया, बर्मिंघम, ये सब पे होते हैं। ठीक है, अब देखो इस वेन्यू के ऊपर जो टीम बैट फर्स्ट करी है चार मैच जीती out of last seven games. जो टीम चेस करी है मात्र तीन मैच जीती है। अब आपको पता चलेगा क्यों दोस्तों पे दूसरी पारी के अंदर गेंदबाज ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अब देखो औसतन स्कोर 150 टू 180 बनता है। लास्ट सात मैचेस में क्या हुआ है, पेसर्स ने तेज गेंदबाजों ने 48 विकेट निकाले हैं। पहली पारी में 20 है, दूसरी पारी के अंदर भाई साहब 28 है यहाँ पे पेसर्स के wicket. Right arm pacer 45, left arm pacer तीन विकेट है। बात करते हैं स्पिनर की, तो स्पिनर्स ने यहाँ पे लास्ट सात मैच के अंदर अड़तीस विकेट निकाले हैं। पहली पारी में 16 है, दूसरी पारी के अंदर भाई साहब 22 है। तो अब ये दिखाता है कि यहाँ पे पहली पारी के अंदर ना 36 विकेट निकाले पेसर ने और स्पिनर ने दोनों ने मिला के। वहीं दूसरी पारी के अंदर यहाँ पर पेसर ने और स्पिनर ने कुल मिला के कितने विकेट निकाले, 50। ये दिखाता है दूसरी पारी में यहाँ पर ज़्यादा विकेट गिरते हैं और विकेट्स निकालते हैं जो पेसर स्पिनर है तो दूसरी पारी के अंदर। ठीक है, अब देखो ऑफ स्पिनर्स के यहाँ पे तेरह विकेट है, लेग स्पिनर्स के चार विकेट है, लेफ्ट आर्म स्पिनर का बारह, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स के नौ विकेट है। जो लास्ट मैच हुआ था चौबीस जून को Northamptonshire वर्सेस यॉर्कशायर के बीच में मैच था, नौ विकेट पेसर के थे, आठ विकेट वहां पे दोस्तों स्पिनर के थे। तो स्पिनर्स भी अच्छी गेंदबाजी करते हैं स्पिनिंग के ऊपर। और क्लाउडी वेदर फोकास्ट है, दूसरी पारी में बहुत अच्छी गेंदबाजी करते हैं स्पिनर्स। ठीक है, पहली पारी में भी करते हैं, ऐसी बात नहीं है। तो वेदर फोकास्ट देखते हैं, दो बजे टॉस होगा, ढाई बजे मैच स्टार्ट होगा वहां पर, दो तीन चार बजे तक दोस्तों बारिश है यहाँ पे, पाँच बजे थोड़ा वेदर क्लियर होगा और सन्नी होगा। तो मेरे हिसाब से मैच को ग्यारह बजे रखना चाहिए था इंडिया टाइम अनुसार, लेकिन लोगों ने भाई साहब जल्दी रखा है। तो यार अपन तो दुआ करते हैं बारिश ना हो, लेकिन चांसेस ऑफ शावर है, मैच होगा पूरा होगा, ये भी मैं आपको पहले कह दूं, लेकिन डिले हो सकता है दो तीन घंटा भी, ये भी एक फैक्ट है। लेकिन इंग्लैंड में क्या होता है, कभी भी दोस्तों हवा आती, कभी भी जो काले बादल होते हैं उनको बहा ले जाती है। वीडियो को लाइक करके स्टार्ट करना है। बड़ी बड़ी न्यूज़ आ रही है Northamptonshire की तरफ से, मैं आपको स्क्वाड दिखाता हूं सबसे पहले।
ये देखो आप स्क्वाड है इनका, इसके अंदर बड़े बड़े प्लेयर्स नहीं है। या आप देखो इसके अंदर भाई साहब कौन नहीं है, इसके अंदर क्रिसलिन नहीं है, इसके अंदर दोस्तों टॉम टेलर नहीं है, इसके अंदर जिम्मी निशम नहीं है, इसके अंदर भाई साहब ग्रेमी वाइट नहीं है, इसके अंदर बेन सैंडरसन नहीं है। तो बहुत बड़े बड़े प्लेयर्स को दोस्तों स्क्वाड से बाहर किया गया है। रीजन क्या है, ये प्रैक्टिस मैच है, फ्रेंडली मैच है, थोड़ा सा उसको कॉम्पिटिशन रखना चाहिए था, लेकिन दोस्तों अब क्या करें, ये लोगों ने पता नहीं क्यों यहाँ पे क्रिसलिन को भी नहीं रखा, निशम को भी नहीं रखा वहाँ पे, और ग्रेमी वाइट, बेन सैंडरसन को भी नहीं रखा, जो बहुत बढ़िया फॉर्म में। अच्छी बात क्या है, रिकार्डो वैस्कोनोलस यहाँ पे वापसी कर रहे हैं, बहुत अच्छे प्लेयर हैं। बात करेंगे दोस्तों लाइनअप्स की, तो रिकार्डो वैस्कोनसल्स यहाँ पे wicket keeper lefty batter open करेंगे, बैन करन के साथ आएंगे, रियान रिकल्टन ओवरसीज प्लेयर है, साउथ अफ्रीका के खिलाड़ी हैं, जॉश कॉब आएंगे, सैफ जैब, रॉब क्योज आएंगे यहाँ पे, Louis M Simmons, James Sell, Frederick Heldrich, Nathan Bunk, Brandon Glover, ये आपको खेलते हुए दिखेंगे। प्रमुख गेंदबाज कौन रहेगा फिर? प्रमुख गेंदबाज रहेंगे Brandon Glover, Nathan Bunk, Nathan Buck करके नाम उनका, फ्रेडी हेल्ड्रिच रहेंगे, जॉश कॉब रहेंगे, चार तो इस टीम के सबसे प्रमुख गेंदबाज रहने वाले हैं। इंडिया की बात करते हैं, इनका कुछ कंफर्म नहीं है दोस्तों, किसी भी प्लेयर को खिला सकते हैं, किसी को भी कैप्टनसी दे सकते हैं। तो स्क्वाड ही देख लो पूरा, ऋतु, ईशान, दीपक, स्काई, हार्दिक, दिनेश कार्तिक, अक्षर पटेल, भुव्वी, हर्षल, युजी, अर्शदीप, और फिर बेंच पे आवेश हो सकते हैं, उमरान मलिक, संजू सैमसन इलेवन में भी आ सकते हैं, ऐसी बात नहीं है। राहुल त्रिपाठी, वेंकटेश अय्यर, रवि बिश्नोई, त्रिपाठी को मैच मिल सकता है। मैच यहाँ पे फिर दोस्तों एक ही प्लेयर है जो खेला नहीं है, जिसका नाम राहुल त्रिपाठी, उसको मौका मिल सकता है इस मैच में, नब्बे परसेंट चांसेस से मौका मिलेगा, ठीक है। बाउंड्री डायमेंशंस की भी बात कर लेते हैं। यहाँ पे सामने की बाउंड्री सोनी के ऊपर चौसठ मीटर है, स्क्वायर बाउंड्री 59 और 60 मीटर्स की है, ठीक है, ये आपको पता रहना जरूरी है। स्टेडियम का व्यू देखना आपको, जस्ट अ मिनट, ये आप देख सकते हो जो स्टेडियम है County Ground Northamptonshire ऐसा दिखता है, ठीक है, ऐसा वेन्यू है। ये दोस्तों मैंने फोटो निकाली थी, ये मेरा डेटाबेस है, इसके अंदर हर पिच के बारे में, हर चीज़ के बारे में फोटो मैं रखता हूँ। इससे फ़ायदा क्या होता है, इससे दोस्तों आपको नॉलेज मिलती रहती है। रिकार्डो वैस्कोलोनस की बात करते हैं, इन्होंने लास्ट ईयर 12 मैच खेले थे टी ट्वेंटी ब्लास्ट में, तीन सौ चौंसठ रन था, 33 की औसत थी। लास्ट ईयर अच्छे फॉर्म में थे, बहुत अच्छे प्लेयर हैं। वहीं बात करते हैं बैन करन की, इस साल का रिसेंट फॉर्म बताऊंगा। टी ट्वेंटी ब्लास्ट के अंदर चौदह मैच खेले बैन करन ने, टू फिफ्टी थ्री रन करें, इक्कीस की औसत है। रियान रिकल्टन का फॉर्म देखो, दो हज़ार इक्कीस के अंदर दस मैच के अंदर मात्र एक सौ बारह रन थे, दो हज़ार बीस के अंदर उन्नीस मैच में चार सौ पंद्रह रन था, चौबीस की औसत थी। तो थोड़ा सा दोस्तों स्लो स्टार्ट लेते हैं ये, और स्लो स्टार्ट क्यों ले रहे हैं, मतलब ये ईयर बाई ईयर देखते हैं तो स्लो इनका परफॉर्मेंस है, खेलते दोस्तों तेजी से, रन तेजी से बनाते हैं। मैं ये कहना चाहता हूँ स्लो स्टार्ट मतलब स्टैट्स इनके दोस्तों थोड़े धीमे लग रहे हैं देखने में, कहने का मतलब ये था बिलो एवरेज लग रहे हैं। प्लेयर दोस्तों अटैकिंग है। बात करेंगे सैफ जैब की, चौदह मैच के अंदर पैंतीस की औसत है, इस साल तीन सौ ग्यारह रन है। टी ट्वेंटी ब्लास्ट में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है, हाफ ऑफ द टूर्नामेंट में कुछ रन नहीं बनाए, फिर हाफ ऑफ द टूर्नामेंट के अंदर बहुत रन बनाए, ऐसा प्लेयर है ये सैफ जैब। ग्रैंड लीग पिक है, बैट फर्स्ट ट्वेंटी वन, चेस के ऊपर पंद्रह की औसत है। जॉश कॉप की बात करेंगे, इस साल क्या करा है उन्होंने, चौदह मैच खेले हैं, बत्तीस की औसत है, तीन सौ अठारह रन, बारह विकेट है। इस भी तो भाई साहब तगड़े तगड़े परफॉर्मेंस दिए उन्होंने यहाँ पे। इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा Josh Cobb as a captain, as a vice captain. Rob की औसत की बात करते हैं, चौदह मैच बाईस की औसत है, one fifty three run, zero wicket है। लुइस एम सी मनस का इस साल चौदह मैचों में इक्यावन रन है।
इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं आया। जेम्स सेल का इस साल एक मैच में जीरो विकेट है। फ्रेडरिक हेल्ड्रिच का यहाँ पे बारह मैच में चौदह विकेट है और जेम्स सेल ने इस साल एक दो ओवर डाले थे उसमें चालीस रन खा गया था। फैक्ट के लिए बता रहा हूँ आपको। पेन सेडरसन स्क्वाड के अंदर नहीं है, गेमी वाइट स्क्वाड के अंदर नहीं है, तो उनके बदले कौन आया? नेथन बंक इस साल दो मैच खेला है, जीरो विकेट है। ये चीज़ आपको पता रहना जरूरी है। स्टार्टिंग ओवर ब्रेंडन ग्लोवर, ये नेदरलैंड का दोस्तों बॉलर आपको पता रहेगा, अच्छी गेंदबाजी कर लेता है। Brandon Glover starting over, Josh Cobb, Nathan Bunk death के अंदर आएंगे Brandon Glover, Josh Cobb, Nathan Bunk, James Sale. बात करेंगे इंडिया की। इस साल का फॉर्म देखो, आयरलैंड सीरीज स्टार्ट होने से पहले का फॉर्म है, आपको सब पता रहेगा ऋतुराज कैसा खेलते हैं सब, ठीक है। जो वीडियो देख रहे हैं न्यू यहाँ पे व्यूअर्स, उनको सबको पता रहेगा इंडिया के कौन से प्लेयर कैसा खेलते हैं, तो उनके बारे में ज़्यादा ब्रीफली नहीं कहूँगा। ऋतुराज गायकवाड़ बीस मैच खेला है लास्ट, मतलब आयरलैंड सीरीज स्टार्ट होने से पहले, तेईस के औसत इनका टी ट्वेंटी करियर में फोर सिक्सटी एट रन है। दो हज़ार बाईस के मैं फॉर्म की बात कर रहा हूँ, ये जो सारे स्टैट्स हैं दो हज़ार बाईस के स्टैट्स हैं, बाई दो हज़ार बाईस में किसने कैसा परफॉर्मेंस दिया है। ईशान किशन टी ट्वेंटी करियर में सत्ताईस के औसत, बैट फर्स्ट चेस के ऊपर पैंतालीस के औसत है। ईशान किशन का इस साल चौबीस मैच के अंदर आठ सौ रन, पैंतीस के औसत है। दीपक हुड्डा का अठारह मैच में पाँच सौ रन, इकतीस के औसत, अलग ही फॉर्म में। स्काई ग्यारह मैच में चार सौ दस रन, फोर्टी सिक्स की औसत है। या आप और स्टैट देख सकते हो। हार्दिक पांड्या बीस मैच में छह सौ चार रन, फोर्टी सेवन की औसत है। दिनेश कार्तिक का इक्कीस मैच के अंदर चार सौ बाईस रन इस साल। अक्षर पटेल का अठारह मैच में मात्र नौ विकेट है। भुवी का तेईस में तेईस, उमरान मलिक का चौदह मैचों में बाईस विकेट है। लेकिन दोस्तों मार खा रहे हैं उमरान मलिक हर मैच के अंदर आजकल। युजवेंद्र चहल का छब्बीस मैच में सैंतीस विकेट है। आवेश खान का बीस मैचों में चौबीस विकेट है। हर्षल छब्बीस में तैंतीस, संजू सैमसन का बीस मैचों में पाँच सौ पंद्रह रन है, तीस की औसत है। वेंकी अय्यर मतलब वेंकटेश अय्यर का सोलह मैच के अंदर चार विकेट है, तीन सौ रन है। अर्शदीप सिंह चौदह मैचों में दस विकेट है, क्वालिटी गेंदबाज है। बिश्नोई का अठारह मैच में सत्रह विकेट है। स्टार्टिंग और कौन डाल सकता है ये दोस्तों प्लेइंग इलेवन के ऊपर बहुत डिपेंड करता है। भुवी, आवेश, हार्दिक, अक्षर। डेप्थ के अंदर हर्षल, युजी, भुवी, आवेश, अगर ये सारे प्लेयर्स खेलते हैं तो। वेन्यू स्टेट्स की बात करते हैं, जिसके ऊपर दोस्तों मैं जल्दी आने की कोशिश कर रहा था, तो अब देखो यहाँ पे County Ground Northamptonshire पे जब मैच हुए तो रिकार्डो वेस्कोनोलस ने यहाँ पे बारह मैच खेले हैं, इक्कीस की औसत है, दो सौ इकतीस रन है। बैन करन का ग्यारह मैच के अंदर यहाँ पे टू सेवेंटी नाइन रन है। इस वेन्यू को पसंद करते हैं। बैट फर्स्ट इकहत्तर, बासठ, इकतीस, पाँच, तीन, एक, छब्बीस, तीस के ऊपर पंद्रह, पचास, ग्यारह, चार। सैफ जैब का बीस मैच में दो सौ नब्बे रन है। जॉश कॉप का चौवालीस मैच में तेरह सौ रन है, छत्तीस की औसत और बीस विकेट है, एक नंबर परफॉर्मेंस है। रॉबर्ट क्योज चालीस मैच चार सौ पैंसठ रन, अट्ठाईस के औसत, नौ विकेट है। लुइस एम सिमनस का सात मैच में तेरह रन है। ब्रेंडन ग्लोवर सात मैच में आठ विकेट, एक मैच के अंदर विकेटलेस गए। फ्रेडरी हेल्डिच सात मैच में दस विकेट है। नाथन बंक का इक्कीस मैच में सत्रह विकेट है।
चलेंगे दोस्तों मैचअप की तरफ। मैंने पूरा मैचअप निकाला था यार, क्रिस लिन का, जिमी नीशम का, फिर संजू सैमसन वर्सेस नीशम का। लेकिन भाई साहब क्या हुआ ना, क्रिस लिन टीम में खेल रहे हैं ना भाई साहब नीशम को स्क्वाड के अंदर रखा है, दोनों प्लेयर को नहीं रखा है। बहुत अच्छा मैच हो सकता था ये अगर इसके अंदर वो सारे प्लेयर होते, ग्रेमी वाइट होते, बेन सेडरसन होते, टॉम टेलर होते, क्रिस लिन होते, जिमी नीशम होते, तो एक शानदार आपको दोस्तों महफिल देखने को मिल सकती है आज शाम को। लेकिन क्या करें, कुछ दोस्तों रूल्स होते हैं इनके, प्रैक्टिस मैच में बड़े बड़े प्लेयर्स को नहीं खिलाते, खासकर जो अपोनेंट टीम होती है। कॉमन कैप्टन आपको दिखेंगे जिम में, लेकिन वो अवेलेबल नहीं है इलेवन के अंदर, दीपक हुड्डा। बड़ी लीग्स में किसको बनाना है, जॉश कॉप सबसे टॉप मोस्ट पे, ईशान किशन, दीपक हुड्डा, स्काई। अलग जाना है विज्जी, हार्दिक, या फिर आप किसी भी एक इंडियन बॉलर को बना सकते हो जो खेलेगा, क्योंकि प्लेइंग इलेवन पे दोस्तों बहुत डिपेंड करेगा। प्लेइंग इलेवन अभी तो आएगी नहीं, वो दोस्तों रात को ही आएगी, जो अलग ही अद्भुत प्लेइंग इलेवन आएगी देखना आप। पर कोशिश करिए मैंने आपको एकदम एग्जैक्ट Northamptonshire की प्लेइंग इलेवन बता सकूँ मैं। और आप देखोगे जो Northamptonshire टीम है इसमें बहुत लेफ्टी हो जाएंगे, सैब जैब लेफ्टी, रिकार्डो लेफ्टी हैं, फिर बैन करन लेफ्टी हैं, फिर दोस्तों टॉप ऑर्डर में एक और लेफ्टी हैं रियान रिकल्टन, ये है ना, चार चार लेफ्टी हैं, ये दिख रहा है रियान रिकल्टन, ये भी लेफ्टी हैं। तो जो ऑप्शनर है दीपक हुड्डा, वो भी दोस्तों अपना हाथ घुमा सकते हैं इस मैच के अंदर, दो तीन ओवर डाल सकते हैं, जो मुझे लग रहा है, मैंने आपको बस बताया है। अब देखो संजू सैमसन एक इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, टू डाउन बैट करते हैं तब, और अच्छी टेक्निक से खेलते हैं। और यहाँ पे मेरे को दोस्तों रिकार्डो के अच्छे प्लेयर लगते हैं हमेशा, सॉलिड टेक्निक है इनकी। रियान रिकल्टन आपके ऊपर डिपेंड करेगा, भी अच्छे प्लेयर हैं, पर मैं कहूँगा रियान रिकल्टन ओवरसीज प्लेयर है, थोड़ा प्रेशर रहेगा। रिकार्डो एक अच्छे प्लेयर है और इस वेन्यू पे खेला भी, एक्सपीरियंस है उनको, that's why I preferred him. Chris Lynn available नहीं है, दो बार क्रॉस मारूंगा यहाँ पे दीपक हुड्डा दोस्तों, दो बार मतलब आपको ध्यान नहीं देना, कहने का मतलब ये है, ऐसा नहीं कोई दुश्मनी है, दो बार क्रॉस मारा है। दीपक हुड्डा इंपॉर्टेंट है, स्काई दोस्तों इंपॉर्टेंट रहेंगे, ईशान किशन अगर खेलते तो इंपॉर्टेंट है। विलियम स्क्वाड में नहीं है, मैं उनका वेट भी कर रहा था यार कब स्क्वाड के अंदर आएंगे। यहाँ पर रोहित शर्मा इस इधर आए ना इस सेक्शन के अंदर, तो ये भी अवेलेबल हो सकते हैं सिलेक्शन के लिए। कोविड हुआ था इनको हाल ही के अंदर देखते हैं अवेलेबल हो पाते हैं नहीं, खेलेंगे तो बहुत इंपॉर्टेंट है। सैफ जैब दोस्तों एक सॉलिड टेक्निकल बैटर है और बैन करन भी एक अच्छे प्लेयर है। दो प्लेयर्स का नाम लूंगा यहाँ से, सैफ जैब, बैन करन, इनको रोटेट करना। ऋतु भाई का दोस्तों आजकल वही चल रहा है कि परफॉर्मेंस नहीं आ रहा है, लेकिन ट्राई कर सकते हो। लास्ट मैच में मैंने पिक करा था ऋतु, आपको बता रहे तो ओवर स्काई जो भी <clears throat> ठीक है। अब विकेट कीपिंग सेक्शन की बात कर ली, बैटर सेक्शन की बात कर ली, अब ऑलराउंडर सेक्शन में चलता है। नीशम स्क्वाड में नहीं है, हार्दिक पांड्या का दोस्तों कंफर्म नहीं है, खेलेंगे। जॉश कॉब खेलेंगे, कैप्टन बना सकते हो शायद दोस्तों, मैं कैप्टन या वाइस कैप्टन इनको कर दूंगा ईशान किशन के बदले या फिर दीपक हुड्डा के बदले, क्योंकि इनका रूल ज़्यादा रहेगा। चार ओवर डालेंगे, वन या टू डाउन बैट करने वाले हैं। अक्षर आपके ऊपर डिपेंड करेगा, लास्ट टाइम इन्होंने ओवर्स पूरे नहीं डाले थे, तीन ओवर डाला था जितना दोस्तों याद है। टॉम टेलर अवेलेबल नहीं है, चलते हैं यहाँ पे ग्रीमी वाइट अवेलेबल नहीं है, बेन सेडरसन अवेलेबल नहीं है, बहुत अच्छे पिक्स थे यार वो सब। उमरान मलिक आपके ऊपर डिपेंड करेगा। Arshdeep Singh can be the man to watch out अगर खेलते हैं फिर से।
उमरान मलिक की दोस्तों वही बात है, पेस से बीट कर देते हैं कभी कभी, लेकिन रन्स कितने खाते हैं आप देखो, रन्स कितना खाया था, साढ़े सात के ऊपर, आठ के आसपास रन्स खाते हैं ये। अच्छे गेंदबाज हैं, पिक कर सकते हो, शायद मैं भी कर लूँगा एट the end. Bhuvi खेलेंगे तो ले लेना, हर्षल ले लेना, युजू ले लेना, आवेश आपके ऊपर डिपेंड करेगा। बेन सैंडरसन नहीं है। अगर जो टीम है Northamptonshire, उसमें एक क्वालिटी स्पिनर आपको देखना है तो फेडरिक हेल्ड्रिज एक लेफ्ट आर्म चाइनामैन है, जैसे कुलदीप यादव डालते हैं ना, इस तरह से गेंदबाजी करते हैं। और अगर आपको देखना है Northamptonshire की तरफ से डेथ में कौन आएगा, दो प्लेयर्स आएंगे, एक तो ब्रेंडन ग्लोवर है, एक भाई साहब नाथन बर्ग का करके नाम इसका, ये दो प्लेयर्स आएंगे डेथ ओवर के अंदर, ठीक है। ज़्यादा जिम्मेदारी किस पे रहेगी, नाथन बंक पे दूसरी जिम्मेदारी रहेगी, सबसे ज़्यादा जिम्मेदारी ब्रेंडन ग्लोवर के ऊपर रहेगी, गेंदबाजी डिपार्टमेंट की अपन बात करते हैं तो, ठीक है। और कोई भी फर्दर अपडेट्स आएगी दे दूंगा टेलीग्राम के ऊपर, link of the Telegram channel in the comment section नीचे सबसे टॉप पे पिन करा हुआ मिल जाएगा। देखते रहिए Stats Guruji, take care, see soon, जय हिंद, जय जवान, जय किसान।